Hello everyone, welcome back to my channel. तो इन प्यारी प्यारी राखियों को देख रहे हैं आप, जल्द ही रक्षाबंधन आने वाला है और रक्षाबंधन के दिन हम बहनें भाई की कलाई पे राखियाँ बांधते हैं। तो चलिए किचन के कुछ इंग्रेडिएंट से इन राखियों को बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा राई ले लिया है, थोड़ा सा चावल ले लिया है और थोड़ा सा चना का दाल ले लिया है। ये देखिए रोली का धागा है और ये फेविकॉल है और ये पतला सा कार्डबोर्ड है। और यहाँ पे देखिए सीजर हमने लिया है कार्डबोर्ड को काटने के लिए। तो सबसे पहले रोली के धागे को इस तरह से हम काट लेते हैं। करीब 20 से 22 इंच रोली का धागा हम काट लेंगे। ये देखिए कार्डबोर्ड को इस तरह से कट कर लेते हैं, छोटा सा कट करेंगे, इसको दो भाग में कट करेंगे। इन दोनों को एक दूसरे से चिपकाएंगे। पहले इसमें फेविकॉल लगा लेते हैं, उस पर ये देखिए रोली के धागे को मोड़ लेते हैं और बीच में यहाँ पे चिपका लेते हैं। इसके ऊपर से एक और टुकड़ा यहाँ पे चिपका लेते हैं। चलिए अब इसको सूखने के लिए छोड़ देते हैं। इस पे एक भारी कुछ सामान रख देंगे जिससे कि यह उखड़े नहीं, दबा रहे। अब देखिए यहाँ पे डेढ़ ही इंच चौड़ा और डेढ़ ही इंच लंबा मैंने यहाँ पे काट लिया है कार्डबोर्ड को और इसे गोल कर लेंगे सीजर की सहायता से। बीच में इसमें फेविकॉल लगाएंगे और यहाँ पे एक चना का दाल यहाँ पे ये देखिए चिपका लेंगे। अब इसके चारों तरफ हम फेविकॉल लगा लेते हैं और चारों तरफ राई का दाना चिपका लेंगे इस तरह से। ये देखिए अब थोड़ा सा रोली लेंगे और धागे को इस तरह से चारों तरफ चिपका लेंगे। ये देखिए अच्छा लग रहा है ना। अब यहाँ पे चारों तरफ इस तरह से फेविकॉल लगाएंगे और इसमें चावल को एक एक करके इस तरह से चिपका लेंगे। ये देखिए, और ये चारों तरफ जो बचा हुआ कार्डबोर्ड है उसको सावधानीपूर्वक काट लेंगे। ये देखिए अब रोली का धागा जो है उसके ऊपर फेविकॉल लगाकर उसमें इसे चिपका लेंगे। तो ये देखिए एक rakhi तो हमारा तैयार हो गया है, लग रहा है ना प्यारा। चलिए दूसरी rakhi बनाते हैं। तो उसके लिए भी 20 से 22 इंच का टुकड़ा हम काट लेंगे रोली का और यहाँ पे दो टुकड़ा छोटा छोटा हम कार्डबोर्ड का काट लेंगे और इसमें धागे को बीच से लगाकर दोनों को चिपका लेंगे एक दूसरे से।
अब यहाँ पे रोली लेंगे और देखिए उंगली में इस तरह से लपेटेंगे, उंगली से इसे निकाल लेंगे और थोड़ा सा छोड़कर इसे कट कर लेंगे। अब इसमें एक नॉट लगा देंगे, एक या दो नॉट लगा लेंगे और ऊपर से और नीचे से कट कर लेंगे। ये देखिए ऊपर से और नीचे से हम इसे कट कर लेते हैं। अब देखिए बीच से लेकर इसे इस तरह से फ्लावर के जैसा बना लेंगे और चारों तरफ से सीजर से गोल कर लेंगे। ये देखिए फूल की तरह तैयार हो गया है। अब कार्डबोर्ड में फेविकॉल लगाकर इसे इस तरह से चिपका लेंगे। थोड़ा सा फेविकॉल इसके ऊपर लगा लेते हैं, बीच में फेविकॉल लगाएंगे। इसके ऊपर एक चना का दाल इस तरह से चिपका लेंगे, अच्छी तरह से चिपकाएंगे ताकि यह बाद में ना उखड़े। अब चारों तरफ से थोड़ा सा हल्का सा फेविकॉल लगाएंगे और राई के दाने चारों तरफ चिपका लेंगे। ये देखिए खूबसूरत राखियाँ तैयार हो गई है ना। तो आप बड़ा छोटा किसी भी साइज़ में इसे बना सकते हैं। चलिए तीसरा डिज़ाइन बनाते हैं। तो सबसे पहले हम रोली को काट लेते हैं और एक कागज़ के टुकड़े को बड़ा साइज़ में दो इंच चौड़ा दो इंच लंबा में गोल काटेंगे। उसके ऊपर फेविकॉल लगाकर बीच में चना दाल लगाकर चारों तरफ राई चिपकाएंगे। अब देखिए उसके चारों तरफ फेविकॉल लगाकर चना का दाल चारों तरफ इस तरह से चिपका लेते हैं। ये देखिए अब ये जो चारों तरफ बचा हुआ कार्डबोर्ड है उसे इस तरह से काट लेंगे। इसे काट कर हटा देंगे और चना के दाल के जो बीच में जगह बच जाता है ना, वहाँ पे एक एक चावल लगा लेंगे। एक टुकड़े के ऊपर फेविकॉल लगाकर रोली का धागा रख के ऊपर से इसे चिपका लेंगे। अब एक भारी चीज़ इस पे रख देते हैं ताकि यह ना उखड़े और इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे। चलिए देखिए हमारी सारी राखियाँ तैयार हो गई है। अब थाली में इसे सजा लेते हैं। तो आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और भाई के हाथों में इसे बांध लेंगे। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस करके ऑल बटन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद।